बढ़ी अब तो मंज्रेकर ने भी बोलना शुरू कर दिया है पद्ला इंडिया से भी वाज़ा उटना शुरू हो कही है आपको लगता कि मंज्रेकर का बोलना या बनता इस तरह के ICC जो वो BCSI को फेवर कर रहे है कुन है मन्दरी कर ये, क्या किया किया इसने क्रिकिट में प्स इस बात पर मन्दरी कर रहे हो आपभा की अबा की टनी पूरी रही है, ऐनकी अबा की पास टीर्पी थी भाईया, वो क्रिकिटर थे बैबी उसका हुआ था, 87 में, 3-day match में सौ की है थे सुनिया में अच्छा टेक्निकली होता तो तारीख में बहुत जगां होता ठीक है कुछ जगां पर है इसका मतलब है कुछ ही दावस हो ठीक है वो जो अबबा की टियार पी है वो ये ले रहे हैं और मुझे ये भी बता है कि यार ये जो टेस्ट इंडिया से खेल उसमें इनके अबबा की भी रदाबंदी शामिल होता ये फिवाई दो जात्ती नहीं है यार बिलकुल है ना अली यार बिलकुल है ना पाकिस्तान इकला वाखार इनोंस के जैसा बॉलों के साम ने शायए तोसी भई बहुत टेस्ट मैच के लिए हो दो सो पैस्ट पैस के कर आप भी दोड़ डोन्ड के रिकॉर्ड बता रहे हैं कि अर्वनका फिर नहीं था हो डोसी इनोंस के बाता हुए है उनका मसला यह नहीं रहा आप देगे आर वो कमेंटेटर है वो अपना एंगल दे ही नहीं सकता है वो किसी को नहीं चोड़ते ना मैं तो उनसे काने भी सुन चुका हूँ संज्य मेंजरेकर से मैं उनका इंटर्व्यू भी कर चुका हूँ और रमीज भाई से ही कर वाया था हूँ अगर किसी ऐसे क्रिकेटर को जिसके लिए आपको चीजें ढूडनी पड़े तो इसका मतलब है कि बहुत थोड़ा ही जादा लिए था मैं यह कहा रहा हूँ मैं यह नहीं कहा रब बुरा था हूँ मगर यह के संज्य मेंजरेकर अगर कह रहे हैं कि आई सी सी को देखना चाहिए तो भाई आई सी सी देख ले इतना तपड़ है फसेंजे मंजरेकर के वाद में का ICC देखेगी अब यार वो मूनी लगा ता है लेकि रिफ़ भी मेरे सवाल ये कि जब इंडिया फाइनल में पहुची है मंजरेकर आप मुझे भी पता मजाख में बात कर रहे है लेकि मंजरेकर एक बहुत बड़ा नाम है तोसी बैने उस पे स्टेंप लगा दिये कहाँ अच्छा प्लेयर उसके आद हमारा आपका कहना बनता ही नहीं है लेकिन क्या ये बनता है कहना इस बात को यारे मेरे पे कोई अटेक करवा दो पाकिजदान खिलाब 200 की हैं मुझे याद है होंक कॉंक सूपर सिक्सिस में उन्दा ने जिताया दिया दोसों को फूमेंस टीम के सेलेक्TER ले भी एक निए आप देखो कहां आ रहे है होंक कांग की बात करें तो एक हमारे बालर ने जो आजकर टीवी बैटे कितने 45 रंदे 48 रंदे आठ बॉलों गो बाल दास वादन और हर बॉल बें चक्का चाहिए था वारणर देर्स कर दिया था बारा लिफे भाई इतने तो मैंते कहना है कि इंडिया फाइनल में पहुचा हुआ है हम सब पकिसान में बैटके इंडिया की तारीफ रहा है ठीक है पॉलिटिक्स से हटके अगर वो अच्छा खेल रहे है तो सी बाय बैंगलोर के वह तारीफ रहे है लेंगे इंडिया के अपने अंदर से इआउड रहा है ये कोई समझ में नहीं आ रही है भाईज़ अली यार ये इनका मसला वो नहीं है ये क्रिकेट में रहना में चाहते हैं ये कुटिनी बुवा हैं ये इनका मसला ये है के जो मैं तुम चिंदी चोर छोटे सी क्रिकिट खेल कर तुम अब धराची तुम्हें इंग्लिश कोमेंटरी अच्छी मिल गई तो इसका मतलब यह है कि जो तुम कह रहे हो वो सेटिफाइड बात है घंटा ऐसी कोई यहार फुदूर की बात कर रहे हैं मतलब यह चेड़ेवे लोग नहीं होते जो सिर्फ अपनी बात करना चाते हैं मैं यह नहीं कहा रहा है इंडिया पहुंच के भईया मैं इंडिया की तारीफ नहीं करता मैं उनके क्रिकेटिंग सिस्टम की तारीफ करता हूँ मुझे क्या बता किस तरह से खेल रहे हैं मगर जो मुझे क्रिकेट में नजर आता है वो ही बात बताता हूँ अब वो इतिवाख है कि रोई शर्मा इंडिया कहे तो मैं क्या करूँ विराट गोली इंडिया कहे तो मैं क्या करूँ वो क्रिकेट खेल रहे हैं तो क्रिकेट बता रहा हूं उनकी मैं अब संजीय मंजरे का टाइप इसके लावा दो-चार लोग और भी है नहीं इस सिर्फ ये नहीं है जिनके अंदर है मसाइल है जिनके अंदर ये वाले कुटनी बुआउं वाले किसी भी अपनी चीज को अपनी जास से जोड़कर ऐसा पेस करो कि जैसे ये राइज हो जाएगी नहीं राइज होती है ये कितनी दाफ़ा ये कॉमेंटरी से भार कर दिये गया है आपको बता ही नहीं है ये कौन है मतलब ठीक है तुमने खेली है इतनी क्रिकेट माइकल वान कसर इसलिए बनता है क्योंकि एंग्लेंड का प्लेयर वो कह सकता है लेकिए आपकी टीम जीत रहे हैं तो सब्सक्राइब कुछ प्लेयर चोड़दे के बाद जादा बड़े क्रिकटेर हो है उनमें से सा हैं उनके अब हमें नदर आने लगें और दाएर हैं उनके अभी बहुत कुछ मगा फील नहीं होने देते और जब जीते हैं ना सब खतम करते हैं उनका फोकस जो है जीत जावाई इसलिए समझ नहीं है कि इंडिया फाइनल में है अगर आपको कोई प्रॉब्लम है आपका इसलिए आपने उनकी उन्हीं उनकी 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 उसको नहीं मज़ा आता क्या में पर कितना सोचल मेडिया पे ट्यार फी लेतेैं वह आपल टीट के ओपर खी roupर अा तैक है मगर जहां पर उसको बांदिया थे एक एक तो फर्मूले में कि भाईया आपने ये काम करना है उसको वो पूरा पूरा लेकर चलते हैं इनके तो मुह में ऐसा लगता है जाला बजरी भरी लिए